हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK dekhobydk में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हमारे MDM के SNA account से हमने VENDOR को PYMENT करना शुरू कर दिया है। पीपीए बनाकर हमने VENDOR को PYMENT करना शुरू कर दिया है और केनरा बैंक की ईमेल आईडी पर हमने पीपीए को भेजना शुरू कर दिया है। कुछ लोगों का PYMENT हो जा रहा है और कुछ लोगों का PYMENT नहीं हो जा रहा है। हम ये कैसे पता करें कि हमारा PYMENT हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हमारे प्रधानाध्यापक का मोबाइल नंबर भी पीएनबी बैंक में या फिर VENDOR के बैंक में रजिस्टर नहीं होता है। तो हम अपने SNA account में, MDM के SNA account में पीपीए के नंबर से पता कर सकते हैं कि कैसे VENDOR को PYMENT हुआ है या नहीं हुआ है, सक्सेस है, इन प्रोसेस है या फिर कोई एरर है। तो इसका पता हम कर सकते हैं अपने SNA account में लॉगिन करके मेकर की आईडी से। तो कैसे पता करेंगे, आज इस वीडियो में सीखते हैं। तो सबसे पहले हमें जाना होगा अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर, और मैं आपको सलाह देता हूं जब भी आप MDM के SNA account में लॉगिन करें तो फायरफॉक्स का इस्तेमाल करें। देखो यहाँ आइकन बना हुआ है फायरफॉक्स का, तो हम यहाँ टच कर देते हैं। ठीक है, यहाँ टच करने के बाद यहाँ हम गूगल पर ही पहुँच जाते हैं और इसको गूगल को टच कर देते हैं। गूगल को टच करने के बाद फिर यहाँ आप डालेंगे C S S portal, C S S portal इतना हम लिखेंगे और देखो यहाँ लिखा जाता है C S S portal Canara, इस पर टच कर देते हैं। यहाँ टच करने के बाद फिर देखो ऐसे लिखा आता है सी एस एस एप्लीकेशन, यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो ऊपर लिखा हुआ click here to log in in C S S application, और यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद देखिए हम पहुँच जाएँगे सीधे केनरा बैंक के लॉगिन वाले पेज पर। हम लॉगिन करेंगे मेकर की आईडी से। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ मेकर की आईडी यानी ईमेल आईडी डाल लेता हूँ, पासवर्ड डाल लेता हूँ और एक कैप्चा यहाँ डाल करके यहाँ लॉगिन वाली पट्टी पे क्लिक कर देता हूँ। मैंने यहाँ डाल ली है ईमेल आईडी मेकर की, पासवर्ड और एक कैप्चा फिल कर दिया है और यहाँ लॉगिन वाले पेज पे क्लिक कर देते हैं।
ऐसे क्लिक करने के बाद हमारे मेकर के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा, भले ही हम मेकर की आईडी पर लॉगिन करें या फिर चेकर की आईडी पर। तो यहाँ देखो ओटीपी आ गया है और हम यहाँ ओटीपी डाल देते हैं। देखिए हमने ओटीपी डाल दिया है और यहाँ वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो ऐसे पेज हमारे सामने आ जाएगा। इस पेज को आप या तो यहाँ से क्लोज कर दीजिए या फिर यहाँ ऊपर क्रॉस का चिन्ह है यहाँ से हटा दीजिए, तो इसको क्लोज कर देते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ आ गए हैं और देखो यहाँ लिखा हुआ है मेनू। अब एक साथी शिक्षक मुझसे पूछ रहे थे कि सर कंप्यूटर पर तो मेनू नहीं आ रहा है। अरे भाई कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर आपको ऊपर ही सब टैब दिखाई देंगी, सबसे ऊपर। ये तो मोबाइल फ़ोन पर हम प्रयोग कर रहे हैं इसका, फायरफॉक्स का, इसलिए आपको यहाँ मेनू दिखाई देगा। ये कंप्यूटर पे सामने सारे टैब दिखाई देंगे आपको। ऐसे यहाँ क्लिक करेंगे, ये सारे टैब आपको कंप्यूटर के ऊपर स्क्रीन पर ऊपर दिखाई देंगी, आप वहाँ से इनको ऑपरेट कर सकते हैं। तो हम जाएंगे PYMENT वाले पर, यहाँ लिखा हुआ PYMENT, हम यहाँ जाएंगे। फिर यहाँ जाने के बाद हम कहाँ जाएंगे, PYMENT फाइल पर, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करने के बाद देखो यहाँ हमारे सामने बहुत सारी टैब देखो आ जाती हैं। अब हमें पता करना है कि हमारा PYMENT या हमारा जो हमने पीपीए बनाई थी उसका धनराशि उसके VENDOR के खाते में गई या नहीं गई, या फिर कहाँ तक पहुँची, क्या उसका स्टेटस है। देखो यहाँ लिखा है ऑर्डर स्टेटस, हम यहाँ जाएंगे क्योंकि जब हम भी किसी पीपीए को जनरेट करते हैं तो उसका ऑर्डर नंबर होता है। ये साइड में आप देख रहे होंगे यहाँ ऐसे एक पीपीए के सबसे कोने पर जो है ऑर्डर नंबर लिखा होता है। ये पूरा जो है आपका पंद्रह अंकों का होता है। ठीक है, ये पंद्रह अंकों का होता है पूरा ऑर्डर नंबर। ये आपको यहाँ नोट कर लेना है, जैसे मैं साइड में आपको दिखा रखा है। और यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करने के बाद देखो यहाँ जो है आपको यहाँ ऑर्डर नंबर भरना, ऑर्डर नंबर आपको यहाँ ऑर्डर नंबर भरना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ हम ऑर्डर नंबर भरेंगे, जो हमारा ऑर्डर नंबर था पीपीए जो हमने भेजी थी कैनरा बैंक की ईमेल पर। इसके पहले आठ अंक जो हैं वो हमारे तारीख होती है, किस तारीख को हमने पीपीए जनरेट की थी। जैसे यहाँ जीरो फाइव यानी पाँच तारीख है, वन टू यानी ये बारहवां महीना है और ये दो हज़ार तेईस है। यानी पहले जो आपके ये आठ अंक हैं ये हमारी डेट होती है और बाद के सात अंक जो हैं ये हमारी पीपीए का नंबर होता है। लेकिन हमें यह सारा डालना पड़ेगा, तो डाल देते हैं सारा नंबर जो का तो।
ये आपको ध्यान से डालना है। ये मैंने यहाँ पीपीए का ऑर्डर नंबर पूरा पंद्रह अंकों का डाल दिया है। और देखो यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे, यहाँ लिखा हुआ सर्च, यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो नीचे हमारे सामने देखो आ जाएगा, यहाँ ऑर्डर नंबर देखो जो मैंने भरा था वही लिखा हुआ है। यहाँ स्कीम कोड है जब छब्बीस जीरो पाँच, ये हमारा डेबिट अकाउंट नंबर है जिससे VENDOR को PYMNTS जाएगा। ये हमारी पार्टी का नेम है, ये रिकॉर्ड काउंट है, ये टोटल अमाउंट जो हमने जिसकी पीपीए बनाई थी और किस तारीख को बनाई थी वो लिखा हुआ है, ऑथराइज स्टेटस है। ठीक है, तो देखो यहाँ व्यू, व्यू पे क्लिक करेंगे, डिटेल्स ऑफ ट्रांजैक्शन, हम यहाँ व्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद ये देखिए ऊपर आ गया है। व्यू पे क्लिक करने के बाद देखो ऊपर लिखा गया है ऑर्डर नंबर जो का तो है, ठीक है, ये ट्रांजैक्शन आईडी है, ये क्रेडिट अकाउंट नंबर है जिस अकाउंट में हमने पैसा डाला, ये VENDOR का अकाउंट नंबर है और ये अकाउंट क्रेडिट अमाउंट है, ये यूटीआर है, ये स्टेटस है। यहाँ देख रहे स्टेटस क्या है, सक्सेस, यानी PYMNTS हो गया है। और ट्रांजैक्शन स्टेटस भी सक्सेस ट्रांजैक्शन है, एरर सक्सेस ट्रांजैक्शन है, यानी कुछ भी नहीं है, आपका VENDOR को PYMNTS हो गया है। अगर यहाँ कुछ गड़बड़ होती तो यहाँ स्टेटस पे लिखा आता, या फिर ट्रांजैक्शन स्टेटस पे लिखा आता, या फिर एरर होती तो यहाँ लिखा आता। आप अपने ऑर्डर नंबर से, पीपीए के ऑर्डर नंबर से जो कोने में लिखा होता है, जैसे मैं साइड में दिखा रहा हूँ आपको, इस ऑर्डर नंबर से पता कर सकते हैं कि आपके VENDOR को PYMNTS हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो ये जानकारी मैंने आपको दी इस वीडियो में कि आप अपने MDM के SNA account में ये पता कर सकते हैं कि हमारे VENDOR को PYMNTS हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद। जय।